Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। कुछ दिन पहले डब्बा हैदराबाद गई थी मीटअप के लिए और वहाँ मीटअप भी था और उसके अलावा जो उनकी जो मेन शॉपिंग वगैरह जो उन्होंने करनी थी, शॉपिंग भी नहीं कहना चाहिए, बेसिकली ये पूरी तरह से स्पॉन्सर्ड टूर था और वहाँ पर जाकर उन्होंने अपनी जो एनिवर्सरी की सारी सारी जो कपड़े वगैरह लेने थे, जो उनके कुछ ब्राइडल ख्वाब रह गए थे ना, वो पूरा करने के लिए उन्होंने उसको एंगेज किया था और उसने अपना प्रमोशन के साथ साथ फ्री ऑफ कॉस्ट ये सब चीज़ें करके दी थी। तो वहाँ पर वो गई थी तो, तो वहाँ पर एक ब्लॉगर हैं जिनका नाम अनम मिर्ज़ा है, वो ब्लॉगिंग करती हैं और कुछ सीरीज़ चलाती हैं, इंटरव्यूज़ वगैरह लेती हैं उनका। तो डब्बा जो है अनम के पास में भी गए थे और वहाँ पर भी उन्होंने एक इंटरव्यू किया था। वो बात दूसरी कि वो जो इंटरव्यू किया गया था उसका बहुत छोटा सा हिस्सा ही उन्होंने अपने इंटरव्यू में यूज़ किया। इसके अलावा उन्होंने जो अपने ब्लॉग में ऐसा कुछ भी ज़्यादा नहीं दिखाया वहाँ पर। सिमिलरली जो उसका बहुत ही छोटा सा हिस्सा जो है डब्बा ने भी अपने व्लॉगिंग में यूज़ किया, जो हैदराबाद टूर था उसके अंदर मीटअप वाले टूर पर। अब ये दोनों ही जो है ना अंधा मिलाई कोड़ी वाली कहानी है इनकी भी, क्योंकि इधर तो आ, इसके पास कुछ काम नहीं था तो इसने व्लॉगिंग शुरू कर दी भैया और भाभी का सहारा लेकर, और उन्हीं के नाम पर वो हिट हुई। वहाँ पर शुरुआत में उन्हीं के वो ब्लॉग्स डालती थी, उन्हीं की पिक्चर शेयर करती थी, तो ये सारी चीज़ें उसने स्टार्टिंग में करी। दूसरी तरफ वो जो अनम मिर्ज़ा है, अनम मिर्ज़ा मिर्ज़ा का भी कुछ ऐसा ही था। अनम मिर्ज़ा जो है बहुत मशहूर जो हमारे टेनिस प्लेयर हैं सानिया मिर्ज़ा, उनकी सिस्टर हैं। और उसके बाद में उनकी जो शादी हुई, यानी शादी यानी सेकंड मैरिज जो हुई वो हुई थी अजरुद्दीन, जो बहुत बड़े प्लेयर रहे हैं इंडिया में क्रिकेट टीम के अंदर, और उनके बेटे से हुई थी। तो इस तरह से वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा इस बात की मिला कि जो सेलिब्रिटी स्टेटस होता है, यानी कि अजरुद्दीन का और साथ साथ जो सानिया मिर्ज़ा का, उसकी वजह से बहुत अच्छा उनको शुरुआत में जो व्लॉगिंग में हेल्प मिली। और साथ साथ जो उनका सेलिब्रिटी स्टेटस था, यानी जो कि रिलेशन में इनकी सिस्टर और इनके ससुर, तो उसकी वजह से इन्हें अच्छे subscriber बेस भी मिल गया। तो एक तरह से देखा जाए तो उनका भी काम जो है चला, वो अपने बूते पे ना चल के बेसिकली जो उनके घर में जो स्टेटस था उसकी वजह से उनको subscriber भी मिले और व्यूवर्स भी मिले। सिमिलरली जो है यहाँ पर भी यही कहानी हुई कि यहाँ पर भैया भाभी को देखकर पहले तो खुद आजमाया हाथ कि भाई मैं भी एक्टिंग करूँ, और कुछ दिन में एक्टिंग क्लासेस भी ली, और लेकिन वो सब चीज़ चल नहीं सकी। तो फिर जब चल नहीं सकी तो उन्होंने जो है उनके फ़ोटो डालना और साथ साथ जो है उनको पब्लिश करना, उनके व्लॉग बनाना, ये सब शुरू कर दिया। फर्स्ट व्लॉग देखेंगे आप तो फर्स्ट व्लॉग भी जो है भाभी का ही ब्लॉग है, जो पहला सबसे पहला व्लॉग बनाया था। तो कुल मिला के इस तरह से इन्होंने उनका सहारा लेके अपना काम शुरू किया, उधर उसने अपना सहारा लेके काम शुरू किया। तो ये इस तरह से दोनों ने ही अपनी स्टार्टिंग करी थी व्लॉगिंग की। उसी इंटरव्यू की छोटी सी क्लिपिंग उन्होंने अपने इंस्टा पे जो है डब्बा ने लगाई है और उसमें वो ये कहना चाह रही हैं कि भाई आपने मतलब सबसे पहले उनको सवाल पूछा गया कि आपने व्लॉगिंग जो है शुरू कैसे करी, तो बड़े अंदाज से वो ये बड़े आराम से कहती हैं। तो डब्बा का ये जवाब था कि घर के अंदर सबने ना कुछ तो कुछ रेसिपी बना रहे थे, कुछ कुकिंग कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि लगे हाथों मैं भी लड्डू बना लूँ, बेसन के लड्डू बना लूँ। तो क्या आपने जो व्लॉगिंग शुरू करी थी वो बेसन के लड्डू बना के शुरू करी थी, या आप क्या कहना चाह रही हैं? क्योंकि सब लोग व्लॉगिंग कर रहे थे तो चलो मैं भी व्लॉगिंग कर लेती हूँ। आपने व्लॉगिंग को ऐसा समझ लिया कि व्लॉगिंग कोई चीज़ ही नहीं है, इसमें कुछ करना ही नहीं पड़ता, और वही एक वजह है कि आज उस दिन से लेके आज तक आप व्लॉगिंग के नाम पे जो दिखा रहे हो वो आपका आज तक भी वही स्टैंडर्ड बना हुआ है। केक, टूर, शॉपिंग, बचपने वाली बातें करना, चीज़ें बिगाड़ बिगाड़ के दिखाना कोई भी चीज़, और हर समय भोले बने रहना, घबराहट का नाटक करना, ये सारी चीज़ वो उस दिन से लेके आज तक चली आ रही है। देखा जाए तो आपने स्टार्टिंग में सारा का सारा जो किया था वो भाभी का सहारा लेके किया था, और भाभी का सहारा आपने ही नहीं, ये जो आईबी फैमिली है इस पूरे ने लिया था, क्योंकि जब आपके पैर भी नहीं जम पा रहे थे यहाँ पर और आप छोटा मोटा यहाँ पे काम कर रहे थे और रहने के लिए ठीक से ठिकाना भी नहीं था, तो आप सारे के सारे जो है किसके यहाँ आके रहे थे, भाभी के यहाँ आके रहे थे, उसी ने यहाँ पे शरण दी थी। तो इस तरह से आप जो कह रहे हो कि भाई सबके सब कर रहे थे तो इसलिए मैं भी कर लेती हूँ, तो ये ऐसे कोई काम ऐसा नहीं होता है ना कि सब कर रहे हैं तो मैं भी कर लेती हूँ। उसमें आदमी में कोई स्किल होनी चाहिए, कुछ होना चाहिए, तभी तो आप वो सब कर सकते हैं। अगर आप में यही स्किल थी, अगर आप कोई ऐसी इस तरह की और स्किल होती तो आपने एक्टिंग में हाथ आजमाने की कोशिश की थी, पर वहाँ तो आप कुछ भी नहीं कर पाए। पर भाई भाभी का ग्लैमर देखकर आपके मन में ज़रूर था कि भी कुछ भी हो, चाहे मुझे इस ग्लैमर के बीच में आना है, तो आपने उसके उसमें जो है भाभी का सहारा लिया और भाभी ने भी आपका पूरा साथ दिया, आपका मेकओवर करने में, आपका फेस लुक इम्प्रूव करने में, आपकी बॉडी शेप इम्प्रूव करने में, आपके हेयर्स को इम्प्रूव करने में, आपकी फेस स्किन को इम्प्रूव करने में, और ये जो झूठीज़ वगैरह में जो आज आप पूरी पूरी फैमिली वहाँ चली जाती है ना, तो ये सारी सारी चीज़ें किसकी देन है, ये उस भाभी की देन है। वो बात दूसरी है, उसका भी कहीं ना कहीं कोई मतलब था और वो इसलिए जो है यहाँ पर आपको इतना सारा सारा हेल्प किया और पूरी हेल्प फैमिली को हेल्प किया, ऐसे नहीं पूरी फैमिली को हेल्प किया उन्होंने। आप आज चाहे कितने भी नाटक कर लें दीनी रिवायतों का कि हमारे यहाँ ये नहीं होता है, हमारे यहाँ वो नहीं होता है, जब आप के मतलब शादी भी नहीं हुई थी इसकी भैया की, तभी आप जो है उसके साथ में यहाँ पर रह रहे थे, यानी कि जब ये लोग लिविंग में रह रहे थे तभी पूरी फैमिली आके यहाँ पर रह रही थी, तो तब आपका ये सिद्धांत और ये सब चीज़ें है ना, ये साइड में थी, तब तो आपने ये ध्यान नहीं दिया, तो पूरा का पूरा आपने सहारा लिया इस बात का। और इस बात के लिए जो है वो अब ये नहीं कहेंगे कि भाई खाली ये एक तरफा था, मैडम को भी जो है ज़रूरत थी तो मैडम ने भी उस टाइम तो पूरा मक्खनबाजी करी कि अब मक्खनबाजी किसी करी, अम्मी की करी और करी आपकी।
और जब वो एक बड़े शो में गई, वहाँ पे इतना वो फैलाया गया, माँ माँ करके, मम्मी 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 करके। हम तो एक बार को वहाँ समझते थे देखकर कि शायद वो अपनी मदर के बारे में बात करिए, तो हमें लगता था कि ये वाकई में ये तो बहुत महान है कि क्योंकि शादी होने के बाद में भी उसे अपनी मम्मी की बहुत ज़्यादा चिंता है। लेकिन वो सारी सारी जो बातें थीं वो सिर्फ और सिर्फ उसकी सास यानी कि अम्मी के लिए थी। और दूसरी तरफ ये जो है डब्बा, डब्बा की भी तारीफ़ करने में वो कहीं कोई कमी नहीं छोड़ती थी और इतना आपको हेल्प भी किया। तो इस तरह से उसने ये सब किया। लेकिन जब उससे पहले जब ये शादी नहीं हो रही थी तो उसने उनको वो दबाव बनाने के लिए अपनी मम्मी को भी यूज़ किया और उसकी मम्मी ने ही उसको इतना दबाव बनाया था और उसके बाद में ये शादी की थी, वरना ये जो टू रिलीजन की शादी है ये बीच में ही पड़ी हुई थी। यानी कि पूरी तरह से उसके मज़े तो लिए जा रहे थे, पैसे के, ऐशो आराम के, शोहरत के, सबके लिए जा रहे थे, लेकिन उसके साथ साथ उसको एक अमली जामा पहनाना यानी सामाजिक रूप से तरीके से रहना और करना, ये सब आप करने में आपको हिचक थी, पूरी तरह से हिचक थी। और वो हिचक दूर करने के लिए ही आपने नाम चेंज करके वो शादी की गई। लेकिन आज भी जब वो डांस शो चल रहा है उसमें भी जब वो कबूल है कहता है तो वो नाम वो नहीं लेता जो कि नाम रखा गया था, वो नाम लेता है कि जो नाम पहले से चला रहा था। इसका मतलब टोटली ये भी एक नाटक था, नाम बदलना और ये सब करना, यानी कि ये दिखाना कि रिलीजन चेंज हो गया है, ये टोटली टोटली एक नाटक था। वापस आते हैं इन्हीं पर, तो क्या लगता है कि जो लड्डू बनाए गए वो ऐसे ही लड्डू बन गए थे? इतनी आसानी से लड्डू बन गए थे? लड्डू इस तरह से बने थे क्योंकि आपको ये पूरी तरह सपोर्ट मिली थी, तब आप चले थे। तो आप जो ये दूसरे का मजाक उड़ाकर ये जो कह रहे हैं ना कि रेसिपी, क्योंकि आपकी भाभी ने भी अपना जो चैनल शुरू किया था वो चैनल भी रेसिपीज़ वगैरह बनाकर और इस सबको के साथ में शुरू किया था। तो आप ये नहीं कह सकते कि भाई क्योंकि सब लड्डू बना रहे थे इसलिए आपने भी लड्डू बना लिया। आपका लड्डू और दूसरे के लड्डू में बहुत फ़र्क है। तो ये कहना कि भाई मैं भी मैं भी इसलिए इसमें आ गई, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि आप आपके अंदर कोई और स्किल ही नहीं थी, आपने सहारा लिया इनका और उसके बाद में ये व्लॉगिंग शुरू कर दी। और उसके बाद में भी मौका परस्ती देखिए, आपको पता है कि कौन ऑडियंस क्या चाहता है, तो आपने वैसा ही जो है करना शुरू कर दिया। यानी कि हिजाब वगैरह ये सब स्टोरी जो है ना, ये आपने लगातार दो दो तीन तीन व्लॉग और जो है छोटे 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 शॉर्ट्स बना बना के इवन then इतना आपने उसको इलोबरेट किया, क्यों पहना जाता है, कैसे पहना जाता है, कैसे पहनना चाहिए, ट्यूटोरियल टाइप से भी डाला आपने, ये सारी चीज़ें करें। और यहाँ तक कि कहा कि जो ले लेते हैं हिजाब उसके बाद में ऐसा करते हैं, गलत होता है और इस इससे बहुत गुनाह मिलता है।
और भी बहुत सारी बातें कही। लेकिन आज आज सबको पता है कि जब कोई मीटअप करना हो, जब कोई फंक्शन करना हो, जब कुछ ऐसी बात हो तो अबाया भी होगा और हिजाब भी होगा, सब कुछ होगा। लेकिन वैसे वैसे वो कहीं पर भी नहीं होगा, चाहे आप शॉपिंग करने चले जाइए, चाहे कहीं और घूमने चले जाइए, या फिर ट्रेन यात्रा कर लीजिए, या ससुराल में भी, ससुराल में भी हर समय तो हमने नहीं देखा कि इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, कहीं पर भी है। तो कुल मिला के ये है कि टोटल आपने जो है ना वो किया जो कि आपको पता था कि ऑडियंस पसंद कर रहे हैं, वो उसी तरीके से करी। तो ये जो ब्लॉगिंग का जो लड्डू की बात कर रहे हैं ना, ये इट्स नॉट ईजी, मतलब आपने जो इतनी आसानी से कह दिया क्योंकि सब कर रहे थे इसलिए मैंने ये कर लिया। इसके लिए आपने पूरे सारे सारे ड्रामे रचे। इस इंटरव्यू क्लिपिंग के अगले हिस्से में वो कहती हैं कि भाई आपको मतलब ये जो आपने ब्लॉगिंग शुरू करी तो इसमें आपने जो सामना किया तो आपको लोग जो कहते हैं तो वो क्या कैसा लगा आपको? तो उसके ऊपर वो जवाब देती है, देखिए हम जो ये ब्लॉगिंग करते हैं तो फिर ये दो तरह के लोग होते हैं। डब्बा एग्जाम्पल दे के समझा रही हैं कि देखिए दो तरह के लोग होते हैं। आप नॉन स्टिक पैन में आप कुछ स्टील का जो चम्मच लेके कुछ कर रहे हैं तो दो तरह के लोग होते हैं। तो एक तो कहेंगे कि सबा ये जो नॉन स्टिक जो पैन होता है ना, इसके अंदर स्टील का चम्मच यूज़ नहीं करते, इसमें वुडन का या इस तरह का नॉन मेटलिक जो है पार्ट यूज़ करते हैं, और जो इसको ऐसा नहीं करना चाहिए। दूसरे लोग जो होंगे वो कहेंगे सबा गंवार है, स्टील के चम्मच जो उसमें यूज़ कर रही है। तो ऐसे लोग जो होते हैं ना वो जेलस लोग होते हैं। यस, जो लोग जो आपको ये सब चीज़ें बताते हैं कि आप ये ठीक नहीं कर रहे हो, तो वो जेलस लोग होते हैं। देखिए नॉन स्टिक पैन के अलावा भी आप बहुत सारे बहुत सारे ऐसे मौके देते हो कि जो लोग जेलस हों, आप अपने आप में तो कोई इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश नहीं करते। वो चाहे मटर पुलाव बनाना हो जिसमें मटर ही ना हो, जिसमें वो अगर वहाँ पे मौधा में आप टिक्कियाँ बना रही हैं तो वो टिक्किया आपसे बन नहीं पा रही है। आप हलवा बनाने बैठे वो आपने गड़बड़ कर दिया। आपने जो है वो पूरियाँ बना रहे चाह रहे थे उसमें आपने अजवाइन और इन सब में गड़बड़ कर दिया। मौधा में गोश्त बना रहे थे वो जला दिया। मतलब कुछ भी आप करने बैठते हो, कुछ भी करने बैठते हो तो कुछ ना कुछ गड़बड़ आप करते ही करते हो। और ये तो पक्का है कि किचन में अगर पहुंच गए तो फिर कोई ना कोई गड़बड़ तो करनी ही करनी है। तो आप तो मतलब कितने जलेंगे भाई, लोग बाग तो पता नहीं जल जल के पता नहीं क्या हो गए होंगे। आप तो लगातार मौके पे मौका, मौके पे मौका ये सब दे चले जा रहे हो। या ऐसा तो नहीं कि ये आपका मेन कंटेंट हो कि कैसे भी करके कुछ चीज़ें बिगाड़ के और छोटा सा मुंह बना कर दिखाना है, मासूम सा मुंह बना कर दिखाना है, फ्रेंड्स ये तो बिगड़ गया, ये तो ठीक नहीं बना। तो कुल मिला के ये है कि कहीं आपका ये ट्रेंड तो नहीं है, कहीं आपका कंटेंट तो नहीं है, कहीं आपका जो है ये अट्रैक्शन तो नहीं है कि इससे जो है मेरे जो ऑडियंस हैं जो मुझे मासूम समझते हैं, बच्ची समझते हैं, वो इस तरह से जुड़े रहेंगे। और इस तरह की हरकतें करके आप जो है उनको अट्रैक्ट करना चाह रहे हो, उनको टारगेट करना चाह रहे हो। तो क्या है मतलब ये? या फिर आप दूसरी तरफ ये कहने लगते हैं कि वो जेलस करते हैं आपसे। दुनिया आपसे क्यों जेलस करेगी? चलिए इन जेलस वाले लोगों की बात छोड़ देते हैं। तो जो पहले वाले लोग हैं वो भी तो आपको सब चीज़ें बताते हैं ना कि डब्बा ऐसा करना चाहिए, डब्बा वैसा करना चाहिए, आप ऐसा मत करो, ऐसा करोगे तो ठीक रहेगा, किचन में ये चीज़ इधर रखोगे तो ठीक रहेगा, उधर रखोगे गैस को तो ठीक रहेगा, वहाँ पे प्लांट मत रखो, ये मत रखो, ऐसा मत करो, जब खाना बनाते हैं तो ऐसा कर लेते हैं, इलायची पाउडर बनाने के लिए ये करना चाहिए, उसमें चीनी का थोड़ा दाना डाल देना चाहिए। ये सारी सलाहें वो इतनी सारी देते रहते हैं ना आपको, लेकिन उस पर फ़र्क क्या पड़ता है? आप अगली बार फिर दोबारा से वो चीज़ बनाने बैठते हो और गड़बड़ कर देते हो, और फिर ये पूछते हो कि क्या ये मैंने पहले बनाया है कभी? मतलब आपको ये भी नहीं पता होता कि आपने बनाया है नहीं बनाया है। दही बड़े, दही बड़े आपने शुरुआत में जब आपने अपना चैनल बनाया था और ये सब किया था तो आप भी कुकिंग करके दिखाने का आपको भी शौक़ था, तब तो आपने दही बड़े ठीक बना दिए थे, क्योंकि तब आप जो है जब ब्लॉगिंग शुरू करी थी तब आपको ये एक्टिंग और ये सब चीज़ें नहीं आती थी। और अब जब आपने शादी के बाद में दही बड़े बनाए तो फ्रेंड्स ये तो बिगड़ गया, ये काली वाली दाल यूज़ करनी थी या सफ़ेद वाली दाल यूज़ करनी थी, ये तो बच्चे बच्चे को पता है कि कौन सी दाल इसके अंदर यूज़ होती है। तो रही बात इनकी जो आपसे जेलस नहीं करते, तो उन उन्होंने भी जितनी सलाहें दी आपने कहाँ मानी, आपने वही सब लगातार वही रिपीट करते चले जा रहे हैं, करते चले जा रहे हैं। तो ये जो आरोप है ये सब लोगों को ऊपर कि वो जेलस करते हैं, ये करते हैं, कोई आपसे जेलस नहीं करता। आप अपने इन चीज़ों पे इम्प्रूव कीजिए, क्योंकि लोग ये देखना चाहते हैं कि आप एक इन्फ्लुएंसर हैं तो आप जो करके दिखाओगे वो अच्छा करके दिखाओगे, वो चाहे रिलेशंस में हो, सास ससुर के साथ हो, हस्बैंड के साथ हो, या फिर इन बच्चों के साथ हो जिन बच्चों के साथ में रोज़ आप तमाशा करती रहती हैं। तो कुल मिला के ये है कि आपको अपनी एक्टिविटीज़ को इम्प्रूव करना है, ना कि लोगों को ये कहना है कि वो जेलस करते हैं। अरे भाई आप अच्छा दिखाओगे तो क्यों नहीं कहेंगे, सब लोग अच्छा कहेंगे। दूसरे भी तो इतने सारे व्लॉगर्स हैं और वो भी ऐसी बात नहीं बहुत अच्छा करते हैं। और इस तरह की चीज़ें मतलब दिखाना कुछ और करना कुछ, अगर आप इस पे जाओगे तो आपको खुद याद नहीं रहेगा कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, और इसी चक्कर में आप जो है लगे रहते हो कि भाई ये ऐसा हो गया वैसा हो गया। अब बताइए कोई नानी को और इनको अगर पाँच पाँच सौ रुपये देगा तो वो लहरा लहरा के दिखा के आता है। अपने रिलेशंस में दिए गए पैसों को का कोई व्लॉगिंग में दिखाता है? अरे आप कहीं कोई तकसीम कर रहे हैं, किसी गरीब को दे रहे हैं, या फिर राह चलते के कोई बीमार को या इसको दे रहे हैं, तब तो समझ में आता है कि आप उसको दिखा रहे हो कि भाई आप जो है सब चीज़ों को ज़कात की तरह से यूज़ करते हो और लोगों को देते हो, लोगों की मदद करते हो। लेकिन यह ये क्या हुआ? आप अपनी फैमिली की चीज़ों को दिखाओगे क्या? कल को जो है अपने हस्बैंड को जो पैसे दे देती हो आप, वो तो आप नहीं दिखाते। लो, ये ले लो, ये पाँच सौ का नोट है, ये पाँच हज़ार का नोट है, ऐसा कहीं होता है क्या? तो आप ये मतलब खुद ही आप ऐसे ऐसे काम करते हो तो लोग बाग तो आपको कहेंगे, फिर आप कहोगे कि जेलस करते हैं, जेलस करते हैं। चलिए, ये तो था इनका नज़रिया और इनका नज़रिया कोई बदलने वाला नहीं है, क्योंकि इनके व्यूवर्स को जब यही सब पसंद आता है, उनको पता है ना कि क्या बिकता है, तो जो बिकता है वो चल रहा है। वो बात दूसरी है कि व्यूज़ जितने हैं वो उतने ही रहते हैं, इसका subscriber जितने हैं वो उतने हैं रह रहे हैं। अभी भी इनके फैमिली के subscriber जो आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, उसका रीज़न ही ये है कि बहुत सारी बातें इनकी बाहर आ गई हैं और लोग उन्होंने अब जो है कम देखना शुरू कर दिया है इनको। साथ साथ subscribe भी इजीली आसानी से नहीं कर रहे नए लोग भी। ये था एक पॉडकास्ट। ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू.